बहुत इस्तकार जोग, गुरु रूप गुरु सारे खालसा जी, आओ सब तु पहलना गुर दे पाशा दी बक्षिश, पित्तर फते बलंद करिये, बहुत इस्तकार से अताखना जी, वाहिगुर जी का खालसा, वाहिगुर जी की फते, बाबा महराई सिंग उना दे जीवन दे बारे, पहलना तो हड़ना दो परकरन जीडे ने उसांजे किते जा चुके ने, जेकर असी उना दा निचोड वेखिये, ते बाबा महराई सिंग दे उपर, अंगरेजी सरकार दे बलो, सक्ती करन दे जीडे कारन ने उना दी समझ सिसर गर्मियां दा किंदर बने हुए है, दूसरा उना दा एहम नाम आजन दा है, प्रिमा साजशकान दे विच, जित थे अंगरेज रेजिडेंट हैंडरी लारेंस दे उस दे साथियानों मारन दी साजश टेडिया उकडी जन दी है, तीसरी गाले के उना दा नाम आजन दा मुलतान दी बगावत दे विच, जित थे पता लगदा है, अंगरेज जानों के मूल राज़ दी मदद करन दे वास्ती उगए ने, उस तो बाद चेतर सिंग, ते शेर सिंग, अटारी वाले जो अंगरेज जान दे सामने थियार सुड़ देने, ता उस आतम समर्पन दे फिर बाचते निकल देने, उस तो बाद एहम कटना हुं दी है कि उनना दे बरूद और गोली से केदा पता लग जाना, उने तुसी वेखो कि ए बाबा महराई सिंग जिड़े ने, ओ किस तरह दे नाल, अंगरेज जान दे गले दी हट्ड़ी बने होई ने, कि एक कल्ला वेक आज उनना थोड़ा जा पशुकर वी दास्ते मां कि कलगीतर पाश्या गुरु गोबन सिंग मारा आई दे कोलों, खंडे बाटे दी पाहुल लेके सिंग सज्जन वाले पाई दिया सिंग जी जिड़े पांज प्यारें दे विच सन, और उनना दे कोलों ही खंडे बाटे दी पाहुल जिड़ी है लई गई वाखवाख सिंगां दे कोलों ते जदों असी ओस पीडी दी जा ओस परंपरा दी गल कर दे हैं ता उसे परंपरा दे विच बाबा साहिब सिंग बेदी उनना वाले आजान देने ते बाबा साहिब सिंग बेदी उनना वाले जिड़े ने उनन ने खंडे बाटे दी पाहुल बक्षिश की ती पाग सिंग कुरी वाले नो जड़े अगो उना दे जानशीन बने पाग सिंग कुरी वाले हैं तो बाद बाबा बीर सिंग जी नुरंगाबाद वाले ते बाबा बीर सिंग जी नुरंगाबाद वाले हैं तो बाद बाबा महराय सिंग जी जिनना दा पहला नाम जड़ा सी गा ओ निहाल सिंग सी सो जेकर असी अंग्रेज्जान दे खलाफ इनी वड़ी बगावद दा अरंब करनवाले बाबा महराई सिंग दी संपरदा दा सारा रूप वेख देयां तो हाड़े सामने आ जावेगा किकल गी अधर पाश्यार गूबन संघ्जान दा निया औना कि दिखन सेंगों अग्ँों खंडे बाटे दी पाहल लें देने बाबा सूबा सुबा सिंग्जी दे ज़िवाद साहभ महराई सिंग जी पर लंगर दे विच संक्ता दे न और बहुत प्यार दे महाराज जी महाराज जी कहके बुल्ला गरदे सी इसे करके महाराज सिंग दे नाम दे नाली मशूर हुए ते कुदरतं जनिया अंगरेज़ा ने इना दे ख 11 खुफिया अरिपोटां पे जियाने ओदे विचे शबद आजान दे गुरू महराज तो एदा मतलब है कि सिख कौम दे विच उन्ना नो इन्नी ज़दा तार्मक ते राज सी तोरते परवानगी मिली कि जिस तरह सिख गुरू सहबांदा स्थिकार कर दे विच पंजाब दे विच आके फिर उन्ना ने एक होर कह सकते हो के बगावत करंदा एक टीचा में तिया ओस टीचे दे विच सी के होन बेशक सारे पंजाब दे उपर अंगरेज जानदा कबजा हो चुका है लहौर दे के लिए दे उपर होन सरकारे खाल सादा निशान नहीं बलके यूनियन जैकदा चंडा सी दलीब सिंग उनना दी गृफद दे विच सी महाराणी जिंदा जड़ी है उसनू लहौर तो नकाला दिता जा चुका सी ते बाबा महराणी सिंग दी होन एक कोशे सी के जेकर दलीब सिंग नू जिस दे बारे एक कंसोवा उनना तक पहुंच चुकिया सी के उसनू होन वदेश दी तरतीते ले जाया जावेगा ते बाबा महराई सिंग दी एक कोईसे सी के जेकर दिलीब सिंग नू अगवा करके आपने कोल ले अंदा जावे ते दिलीब सिंग बेशक अजे नबालग है पर ओधी अगवाई या फिर ओधे अनुसार जा फिर बाद दे विच उसनु राजा जेड़ा ओधी अलान कर देता जावे पर ओननु अपने कोल राखके ओधे गवाचे होए राज दे बारे जेड़ी जाँ गया ओधी जावे तो ओधे वास्ते उनना ने मजे दे द्वाबे दे अलाके दे विच आपने केंदर स्थापत कीते फिर उनना ने जड़ा सिगा बुरूद, गोली, सिक्का एकतर कीता निशानना होन ऐसी के किसे तरह दे ना लहाओर दर बार दे विच जो द्लीब सिंग जड़ा उस नो लेके उना होन ओधे वास्ते उननाने इननी प्लैनिंग दे ना काम कीता कि ऊट तयना काम कर देने, सब तो पहला आते ओ, सरदार किशन सिंग नो अमरे सर पे देने, जिड़ा ओना दा एक खास व्यक्ति है, किशन सिंग दा की काम है, कि किशन सिंग दा काम है, कि उसने लहोर दरबार दे विच जाके, जिड़े महाराणी जिंदा, और दलीब सिंग दे वफादार व्यक्ति ने उनना दे नालस बंद स्थापत करने कि जेकर दरबार लहोर दे उपर जिड़े बागी ने, रंजीत सिंग दे पुत्तर नू कह सकदे कि चुक के लेके जानवाले सिख बागी, जो दो हमला करन उस वेले किले दे अंदरों उनना दी मदद हो सुके पहला काम उए कर देने दुज्जा पड़ा उनना दा एए कि उननों एए पता है कि अमरे सर दे विच जेकर सिख नू तार्मक ताउर ते वड़ी जांग दे वास्ते तियार करना है ते ओदे वास्ते दर्बार साब दे जेडे मुख गरंती गयानी टेक सेंग ने ओबहुत वड़ीया पूमकान बासक देने सो ओउनना दे नालवी सबंद स्थापत कर देने कि तार्मक ताउर ते कैसाग दे कि सिख दी एस जांग नू तार्मक रूप दे विच एक कैसा दे एक वदिया रहनमाई दे दे वास्ते जां कह सक दे कि ओथों जेकर हुकम हो जावे कि सिखाने जांग लड़नी है ता ओ दर्बार साब दे जेडे ओस विले दे मुख गरंती ने टेक सेंग उनना देना सबंद स्थापत करते ने ता पहला लहा दर्बार दे विच अपने सबंद स्थापत करते ने किशन सिंग हुणा नो पेज क Bruce के दूसरा अननने सबंद स्थापत करते दर्बार साब्दे मुख गरंती कि यानी ते टेक सेंग देना ते तीजी एहम गालगे आठ वदिया कहा सकते हैं कि जिडे गुरिला जंग लड़न दे काबल वेक्ती ने उननु लहौर दे विच पे देना फकीरां दे रूप दे विच जिडे लहौर दी तरम शाला दे विच जाके रहीं देने जिडे विच जिडे विक्ती ने जिडे उत्थे जाके रहीं देने सब तो पहला दे वेक्ती ने जिडे बाबा महराई सिंग दे नाल पहला एस सारी वियों तुनों त्यार कर देने उना दे विच बहाद्सिंग ते तर्म सिंग जड़े द्वबे एञीतों ने उबाबा जी द एसकाम दे अल्ग साहद देंगे औने ये जड़ी सारी त्यारी केती जंदी है माज़े दे बेंद सुझो वाल दे विच जंदी है उस्तो बाद माज़े दे जेड़े खास वेक्ती उना दा साध देने उना दे सरदार चड़त सिंग, पंजाब सिंग, कान सिंग, गेंदा सिंग, बाल सिंग, ते निशान सिंग, ते किशन सिंग एक वेक्ति ने जड़े उना दा पूरा साहद देने उस तो बाद इना ही वेक्तियां दे वल्लों इना दी एक रंगरेटें दे दाल देनाल मुलाकात कराई ज़न दी है एक रंगरेटें दा ओ दाल सी जड़ा रंजीत सिंग दी हारतो बाद वापस आगया और सब्तो बड़ी एक अलसी के जड़ो बाबा महराय सिंग दी इना देनल मीटिंग होंदी है तां ओस मीटिंग दे विच ओ एक दो जा तिननी बलके बाबा महराय सिंग नू विशवाश दोन देने कि असी एस बगावदे दुरान जेडी बगावदे वियोंत दिलीब सिंग नो अगवा करके ले उन दे बारे है एदे विच असी एक हजार तोड़े दार बंदुकां दा जोगदान दवांगे सो तुसी कह सकते हैं कि ओए एक तरह दी एक हजार तोड़े दार बंदुकां वाली हत्यार बंद रेजिमेंट सी जेडी है ओँ महराई सिंग नो साथ देंदा प्रण कर दी है सो सारे पासियां तो कह सकते हैं कि ओए आपने आपनों बड़े वधिया तरीके नाल जथे बंद कर देने और फकीरां दे पेस दे विच जेड़े ने आठ वेक्ती जेड़े ने लहोर पहुंच जान देने जिना दे विच सरदार राम सिंग, सरदार रूप सिंग, सरदार चतर सिंग, नहाल सिंग दो ने ऐसे तरह ज्वार सिंग भी दो ने एक गिरवर सिंग अठ विच जान दे पहुंच जान देने होन इना तिनना दे नाल कह सकते हैं कि एक सारता ते एक रूपता कि दलीब सिंग नू कदों चुक्या जाना है केमे चुक्या जाना है किते लेके जाना है किते रखना है ओदे वास्ते तेने चिठियां जेडियां ने उपे जियां जान दियां ने ते जदों ओचिठियां कह सकते कि उनन उपे जियां जान दियां ने ते ओसे वेले ओही प्रेमा जेड़ा जेकर तुसी मेरा पहला लेक्चर सुनोंगे जिदी पूम का शकी लग दिया है उसे प्रे जेड़ा उपाज जानदा है जेड़े आठ वेक्ती लहौर देविच पहुंचे हुंदे ने उन्हानों गर्फतार कर लिया जानदा है टेक सिंग होनी जेड़े ने उन्हानों भी एकतरां देनाल नजरबंदी ची कर लिया जानदा है ते इदे तो अलावा जेड़े किशन सिंग ने उन्हानों भी उत्व गर्फतार कर लिया जानदा है जो मैंनों फेर लगदा है जेड़े मैं अराम देविच गाल कीती सी के प्रेमा साजशकान देविच प्रेमे दी जेड़ी पूम का है ओवी किते ना किते ओव पूम का है के ओव जड़ियां सिखा दियां बगावद दियां कह सकते हैं के वियूता ने उन्हानों खत्म करदा है अगले पास से जेकर होना सी मोरे दी काल करिये जड़ा गुलाब सिंग डोगरे दी फौई देविच वजीराबाद तो रेन वाला ते नहाल चंदा चाच्चा है कितना किते एवी मिनू लगदा है के एक शक्की व्यक्ती तव जरूर है गाए के जदो सारी जड़ी कह सकते हो के एव वियूत बंदी दलीप सिंग नो अगवा करनो आली पूरी तरह दे नाल सिरे चाडनो आली सी मौके दे उपर जड़ियाँ ओचिठियाँ फडियाँ जण दियाँ ने अंग्रेजजज़ाँ दे पैरा हिठों जमीन निकल जण दियाँ भाबा महरायसिंग जड़ियने ओफिर अंग्रेजज़ाँ दे हाथ नहीं ओँडियों दे रूप वोश्व जड़ियने इस तो अगले परकरण दे विच संजे करांगे के केस तरह देनाल मुखबरी हुंदी है उननों गर्फ़तार की ते जानदा है ते केस तरह देनाल उननों सिंगापुर जेल दे विच पेज़ जानदा है सु इन्यक बेंतियां परवान फत्य दी संज प्यार सहता करना जी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फत्य